याल हुआ पार ब्रह्म स्वामी, पूरा सत्गुर्त्याया, प्रभ की सरण सगल पहला थे, दुख बेन से सुख पाया। पर्म सनमान जोग, गुरु रूट गुरु खलसा साथ संगेजी वाहि गुरु दिक्का खलसा, वाहि गुरु दिक्की ठते, आप सरबत संगतां बहुत बहुत बढ़ियां पागाम वाले हो, दिनानु गृवन वाज दसं पात्षाहियां दे पावन प्रताक्स रूप, तक्त चवर शत्र दे मालक सत्गुरु तानतनु सत्गुरु, शिरी गुरु ग्रंद साहिब सच्चे पात्षा महराध्डी दी, परम पावन पवित्र हिदूरी विखे डुड करके, दम्द में टक्साल दे हैड़क्वार्टर गुरुद्वारा गुरुदर्शन प्रकाश मेता व फिर्खन दी बवन्ज में सालाना याद अपमना रहे हां, इन आदा बवन्ज में सालाना जोड मिला है, उन आदा भी ए सट खंध गमन अस्थान है, येश करके एश अस्थान उत्ते हर साल दी तरा, 5. दम्दमीत कशाल दे बारमें मुखी, सट खनवासी, विद्यमारत अंड पन्थ रतन 5. महापुरुख संत ज्जानी गुर्बटिन संग्जी खालस पंड्रामवाले महापुरुख 6. अतेवुना महापुरुखां दे अनान पे आरे अपने जीवन दी कुर्बान्नी माहा पुर्खां दे उत्तों देन वाले जीवन नु निशावर करन वाले सेवा सिमर्न विट पिविधी होई पुवित्र आत्मा पाई सा पाई गुर्मक संग जीवडी सा उना दी विजाद नाल ही ताजा कर रहे हैं परसों रोड तो लएके जथे संगत बलों दो सरी खंड पाड साहिब समेथ स्री डवडी साहिब जीदे जो मरजादा कलंगी तर पात्षा जी ने आप तलोना किती है उस मरजादा उनसार दो सरी खंड पाड साहिब श्मेत श्री डवडी शाहिब डी दे परसोतु पर अरम हो जेसन और उना दे पोग्दे समें आप सारियां संगताने नगर्नवासी संगताने अलका नवासी संगताने दूरों दूरों महाँ पुरुखां दे Andaal प्रेम करन वाले गुर्षिक माई पाई पोग दे समय हाजरियं पर रहे हन अमर्त वेले तो जथे दे सिंगा बलों जिद्धे गुर्बानी दिया पंड़ बानियां दा नितनेम किता गया सुक्मनि साफ दिदी बानी दा नितनेम सर्वन करवाया गया उत्थे सारे संगाने बड़े प्रेम, उत्षा दे नाल, पावना दे नाल, लगपग, शेक एंटे, गुरु की बानी दा, आसाजी दिवार दे रूप विचकीरतन, आप संगता नुँ सर्वन करवाया है साथ संग जी, जनम रतन जीनी खटे आप अले सेवन जारे, कह नानक जिन मान निर्मल सदा रहा है गुरु नाले मनुखा जीन बंदी असली ड़ी कदर और कीमत है, वो पूरन रूप दे विच ऐसे माहा पुर्खी अपने जीवन विच पौंदे है क्योंके मनुखा जीवन दा असली मकसद वाहि गुरु प्रमेशर दी प्रापती है तो वाहि गुरु प्रमेशर दी प्रापती दा सादन की है रसना नाल अते स्वासा नाल स्वास वाहि गुरु दी याद विच डुडे रहना और जेड़ा जुड़दा है ओ वाहिगरू प्रमेशर दी प्रापती देविच अपने जीवनों ये शतरा लीन करलेंदा है जू जल में जलाए खटनना त्यू जोती संग जोत समानना जू में जल विच पानी विच पानी पादे ओ पानी दा पानी रूफ बन जन्दा एसे तरा उफ वितरा आत्मा वाहिगरू देविच लीन हो के प्रमेशर दा रूफ बन जन्दी है साथ संग जी दिना महा पुरुखां दी जाद विच आप बैठे हो इना ने अपना एक-एक स्वास एक-एक रूम अपने रूमानों भी रसनाई बनाया होया सी और इना महा पुरुखां ने अपने जीवन देविच बहुत वडी का लना का लिया और जेस प्रवार वेच इना महा पुरुखां दा जन्म होया ओस नगर वेच ओस प्रवार वेच कल्गी तर पाद्शात अन श्री गुरु गोविन संग साव सटे पाद्शादी ने अपने पावन चर्ण पाई सन जदों सद्गुरु सटे पाद्शादी राए कोट दे अलाके दे वेच न अगर लम्मे जट पुरा विखे भी एकी दिन सद्गुरु जी ने नवास रखेया पाई राए कल्ले दे राही नूरा माही तो साहिब जादे शोटे तन बाबा जुरा वर सिंग जी तन बाबा फते सिंग जी फूजनीक अमर शिही तन माता गुजर काउर जी दी शहादत दी खबर सरहंदतों मगवाई सारा समाचार सुनेया साहिब जाद्यानों के में नीहां दे विच खले आर के अंतांदे तसीहे दे के शिहीद कीता गया ओ सारी खबर पारी नूरे माही ने इसे लाके विच लम्मे जड़ पुरे लिया के सत्गुरु जीनू आप सर्बन करवाई जित्तों मुगलिया सल्तनात दे जुल्मी राज दी सत्गुरु जीने अपने तीर नल जड़ पुर्टी काहीं दे भूटे नू जड़ा तो पुर्ट के भरदान ए बचन कीते के जुल्मी राज दी जड़ पुर्टी गई है वक सस्थान तो सत्गुरु जी इस ़लाके दे बच जित्त जित्त संगता याद करदिया सान उत्ते संगता नू दर्शन दिदार देन है ठिट चर्ण पौण है जया करदिसान और एक दन सत्गुरु जी एस अखाडे नगर्दे विच गए जिस नगर्दे विच महापुरुखां दे जन्म होया एस नगर्दे विजुर्ग पाई अमरा ते भीबी बीरा बाद वे चुना दा नाम माता सेवी भी आउंदा है ये दुन्नों दंपती गुरु करदे प्रेमी प्रवार सन इना ने सत्गुरु जी दी बड़ी शर्दा पावना नल सेवा किती है सत्गुरु जी ने प्रसन होके वर्दान बक्षिश किता के तो अड़ी कुल दे वेच एक महान परुपकारी प्वित्रात्म गुर्शिक महांपुर्ख जन्म लवेगा सो सत्गुरु जी दे वर्दान फाल्स वरूप बाबा अमरा जी दे सुपुतर पाई महबतिया जी होए दिनाने सिख मिसलां विले दिनानू सिख मिसलां तो खंडे बाटे दा अमर चकन दिदात प्राप्त होई नान पाई मपत सिंग रखिया उनने बाउत पारी सेवा सिख मिसलां दे विच खाल सा पंत दी जंगा जुदां दे विच तरदी कला दिनान सेवा कर दे रहे उना दे करे पाई आकल संग पैदा हुए पाई आकल संग दे करे पाई नथुआ संग दे जनम हुए पाई नथुआ संग दे कारविच पाई मानना संग और पाई मानना संग दे कारविच महापुर्खां दे पिता सतकार जोग बाबा रूड संग दे जनम हुए बाबा रूड सिंग दी फोज विच भी नौकरी करदे शान और नाल नाल गुर्बानी दे बहुत वड़े बे असियत नितनेमी शान एकसा दो पक्का पत्रा शिरी गुरु गुरान साथ दीदे दोसो चार आंग रोड दावना दा इनना नितनेम सी महापुरुखांदे पता बाबारुड संग दीदा और महापुरुखांदे माता माता अनन्द कवर जीवी पच्ची पाड सिरी रवडी साहिप दीदे नितनेम तुम बिना करया करदे सान और एस गुर्मख पवित्र आत्मामंदे करविच उन्नी सो दो इस्वी और उन्नी सो उन्नाथ विक्रमी सम्मत 12 फर्वरी फगन दी सग्रांद अते माग दी पुन्यानू अमर्त वेडे महापुरुखांदा अखाडे नगर विच जन्म होया और रोस्तों बाद महापुर्खानों पवित्तर जल्दे नालशनान करवाके सत्गुरुजी दी हजूरी विच्च माता जिनों ते महापुर्खानों लड़ाके जन्म संस्कार दी रसम मर्जादा पूरी किती गई और गुरुपूरा पे टेवड़ पागी ये शिरी मुखवाक और तो महापुर्खान दा नाम गुरुबच्चन सिंग रख्या गया और साथ संगे जी महापुर्ख जदों तेरांक महिन्यां दे होए बड़ा असय ते अकैस अदमा एस प्रवार नू लगा जदों महापुरुखान दे सतकार जोग माता अनांद काओर जी सट खन प्यानना कर गए किनी को मर्शी तेरा मी नया दी मर्शी के बड़ा बड़ा सदमा है साथ संगे जी बच्चे नू माता दा बहुत बड़ा आसरा और माता दे प्यार दुलार दी माता दे निक दी सब तों बड़ी लोड हुं दी ये जीवन विच बड़ा अकैस अदमा सी ये So माहपुरकान दे माता जी सट्खन प्यानना कर गए ओस तो बाद माहपुरकान दे दादी माता माता राज कौर जी अते Πुगा जी ने माहपुरकान दी पालणा की थी और सत्ता अठ्था बरेयां देयानू माहा पुर्खानू माहा पुर्खान दे पुवाजी आपने नगर जिते व्याय होई सनकिशन पुरे ले गई पुवाजी दिये लगन सी के मैं इनानू दन्यावी विद्यावी पढामा और ये पढ़के चंगे उचकोटी दे विद्वान बन सकनू सो नने ओ समें उड़्दू प्रहुन वास्ते चंगे चंगे स्याने बजुर्गां दे पास माहा पुर्खान दियां कलासा लोणियां परारम कितियां ओदू उड़्दू भी बहुत जादा पड़ाया जंदासी मखरूप देवेच गुर्मकीता आम बोलचाल देवेची लोग बुल्या करदेशन सो साथ संगजी नालनाल महा पुर्खान ओस नगर देवेच ओदास इन संपरदाय दे महातमा संत लाल दास दी बड़े उचकोटी दे विदवान संदू ना तूंभी ता आर्मक गरंथां दी विद्यादाद हैन करवाया यों कोड समा अपने पुवादी दे पास महां पुर्ख रहे ज़दों आप जी दी पंदरां तो सोलां साल दी उमर होई पिता जी रटायर होके फोज विचो नगर विच आगे फिर अपने पिता जी पास महा पुर्खाने आउना और नगर विच रेन अपने पिताजी नाल दसा नहुंदी किर्थ कमाई देवेच अपने हाथ डटोने सह दोग देना हर तरह करके नाल करदे कम कार भी क्रोने यते नाल गुरुबानी दा नितनेम भी करना जदो आप दीदी ठारा साल दी उमर होई ताँ एस अखाडे नगर विच उन्नी सो भी विच सेंग सवा लेहर उना देना दे विच बड़ी पारी जोरा शोरा नल चल रही सी अंग्रेज राड सी गुर्दवारयानू अजाद क्रोन वास्ते महंतांतों करप्ट सादांतों गुर्ट आमानू जोके जिनाने अपनी गुर अस्थानानू आईशो इशर्त दे अड़े बनाले असी उना तो अजाद क्रोण वास्ते बड़ा पारी खालसा पंथनू संग अर्ष करना पया और गुर्द्वारा सुदायर लेहर देविच अकाली लेहर विच दम्दमी टक्साल दे ग्यार में मुखी पंथ रतन ब्रह्म ग्यानी महापुरुक संत ग्यानी सुंदर सिंग दी पंडराव वालेयां दा लाम साल जोगदान है पामे के ओस वगदे लखारिया ने बड़ी बेन साफी किती है और ओस समेदे पंथ का अगुआ ने भी एस गलनू बड़ा अक्षों प्रोखा करन दे जतन किता के महापुरुकांदी सेवामा डेडियां पंथ दे विच संतां दे समने ना लेंदियां जा सकन दमदमी टक्साल दे नल मुड कदीम तो ही ऐसे ऐसे लोग जानलखारी विद्वान भी पैदा होए जिन आने दमदमी टक्साल नू कोशश कीती के हर पाखतों अक्षों प्रोखे ही किता जाए रख्या जाए अतिहास दा लखारिया ने हिस्सा बढ़नतों भी बड़ा पारी संकोश कीता बेन साफी कीती पर साथ संग जी जे में सूर्ज नू बदल नी टक्सकदे जिनने मर्जी बदल चड़ चड़ के आजान एक दिन सूर्ज अपनी चमक अपनी दमक एस तर्तीते बखेरदा ही बखेरदा है एसे तरह जोद्या मर्जीबनिया सूर्मिया बहाद्रा बिद्वान्ना शहिदांदी जते बंदीदा अतिहास तनग्रु गोविन सिंग्सामा राजीदे समेत लएके आज तक खालसा पन्थ दे हिर्दिया में चुक्रिया होया है दम्दमी टक्साल जते बंदी खालसा पन्थ दी रू है खालसा दी खालसा पन्थ दी आत्मा है जिसने हमेशें खालसा पन्थ नू समर्पत होके कौम दी पन्थ दी और पिछे रहके निर्मान रहके सेवा किती है जदो महापुरुक संत बाबा सुंदर सिंग जी ने संत ग्यानी गुरु बचन सिंग जी खालसा जी नू दम्दमी टक्साल दे मुखी दी सेवा संबाली सियोदों भी बचन कहे सन के पाई पन्थ दे मुड़े नल मुड़ा जोड के हमेशा पन्थ दी निगर सेवा करनी है पर पन्थ दे पिछे रहके निर्मान रहके सेवा करनी है कदे आगू नहीं बनन दा जतन करना इन्नी निमरता इन्नी निर्मानता इस जथे बंदी दे मुखिया ने तन बाबा दीप संग जी दे समें तुई रखी है सो साथ संग जी एस करके जडी गुर्द्वारा सुदार लेहर ते अकाली लेहर सी ओस विच सिख संतां विच्चों समतों वड़ा जोगदान महापुरुक संत बाबा सुंदर संग जी पे नरावाले आंदा सी जैतो दा मूर्चा देखलो मुक्सर साब दा मूर्चा देखलो चाबियां दा मूर्चा बेखलो ये सारे मोर्चेमच महां पुर्ख बाउत वड़ी कालना काल दे रहे और साथ संगजी एथे बसनें अंग्रेज राज दे जुल्म दे खलाफ क्योंके अंग्रेज्जाने पिंडांदे विच सवैद पोशड़ दे लोकसन अंग्रेज्जान दे गदार कौम नाल, कौम दे डिड़ अरुवा नाल पारीगदारी करदे सान ओ सवैद पोशड़ दे नंबड़ दारियां ते चाओधरी पुने देते होई सान चाओधरी बनाए होई होई सान पिंडा मिच पंचेती राज नी होया करदा सी एक पुर्खी राज होन करके जो चाओधरी नू ओडर उत्तों अंग्रेज सरकार दा ओसे मताबक पंड़ विच ओ ही फैसला लगू करवाया करदा सी सो माहां पुर्खा ने संत बाबा सुंदर संग जी पंडरावालया ने लेलपुर बार दे लाके विच पाकस्तान दे विच सब तो पहला अंग्रेज राज दे उस जुल्म दे खलाप बगाबदा बेगल बजाया पिंडा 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 मिच जाके गुर्खा दियां पंचैतां बनायाँ पंचैती सेस्टम जेडाता अनगुरु हरगोबिन साभ जी ने सिरी अकाल तक साफ जीदी सरड़ना बेले हुकम करके आग्या किती सी के पाई आपो अपने नगरां विच खाल साई गुर्खा दि पंचैत बनाओ पाब गुर्खा दियां पंजा पंजा गुर्खा माई पाई पंच मेंबर होन पंजा दि पंचैत होवे जो पंडा दे मसले पंडा मिच नवेड़े जान सारी पंचैत इन साफ नड मसले दा हल करे जे नहीं हल होन दा जे में बड़ी कोट विच जाया जन दा ओ फिर मसला सिरी अकाल तक साब ते आके उस दा नवेड़ा किता जाया करेगा जे शेमें पात्षामा राज जी ने काल तक साब जीदी सरजना समय जिते मीरी पीरी दियां सिरी साब मा पेनियां जिते जुल्मी राज दी जड़ पुटन वास्ते सत गुरू जी ने सिक संगतानू हुकम नामे जारी कीते संके बदिया ज्वानी बदिया कोडे सुवारियां वास्ते बदिया शास्तर गुरू का रविच पेटा करो ओथे गुर्सिखां दा पंचाइती सिस्टम भी सथापत करन वास्ते तान गुरू हर गोविन साब जीदा हुकम सी सिरी अकाल तक साबत हूँ और उस हुकमनों पाक सान दे अलाके विच महापुरुखा ने अंग्रेज राज दे विच सब तो पहला लागू करवाया और अंग्रेजा ने महापुरुखा नल हमेशा बड़ी पारी टकर लई हर समेते बड़ी वेरी गृफ्तारियां करण वास्ते ब्रांट जारी करदे रहे फृरीद कोड़ दा राजा भी अंग्रेजा नल मिलेया हुए अहून करके ओ भी महापुरुखा नुँ गृफ्तार करोन वास्ते अपने रियास्त दे सपाही भी कई थामा ते पेड़दा रहा ते महापुरुखा नुँ गृफ्तारी वल्लों समें दे आए हाकमानु मूँ दीखा के पिछे मुड़ना पेड़ना सोना महापुरुखा ने बड़ी नर्पैता दे नाल साथ संगजी पंथ दी अकाली लहर विच गुर्द्वारें दी लहर विच गुर्द्वारा सुदार लहर विच गुर्द्वारें नुँ जाद क्रोण विच सारे मोर्चें विच पारी बड़ी सेवा किती ओदो अकाली लहर चल रही सी ओदो फिर सारे पिजाब इच वखवख नग्रां इच वखवख अलाक्यां इच वड़े वड़े दीवान रखे जन दे सान प्लीटी का लोग स्यासी लोग ता कानफरेंसां कर दे याई पर माहा पुरुखते जथे बंदियां डिडियां सान ओ गुर्मत दे दीवान सजाया कर दे सन ओ दीवान वखवख लाक्यां मिच रखे होया कर दे सन उन आविच तेन देन पंच देन गुर्बानी दा कीरतन कथा दा प्रवाचलना नाले संगतानू अम्रत शिकाउना नश्यां तुरेत करना साबत सूर्त केसर ख़वने नाले अंगरेज्जान दे जुल्मां दे खलाप संगतान दे अंदर भीरता पर के कौमनू जथे बंदक सेस्टम जड़ा खालसा पंथदा सी ओस दी लड़ी विच परोके जुल्म जड़े सन अंगरेज्जान दे उना दे खलाप लणली त्यार करना मोर्चेयां विच जथे संगतनू मोर्चेयां विच जथे संगतनू पर डणलेई तियार करोना और नगरा नगरां दे विच्चों संगतां दियां ड्यूटियां लोनियां ए ता थोडियां दियां बेनतियां कीतियां के ए दीवान क्यों रखे होई सन इन अदा मक्सद एसी केकता अम्रत दी लेर चलोनी सारे पिजाबेच गुर्सिखी दा परचार परचार करना दुजांग रेज राच दे जुलम दे खलाप भी संगतानू तियार करना क्योंके जालम सेर चुकाया साथ संगजी कदे भी जुलम करन तो बाज नहीं आ सकदा जालम ओदों ही बाज आउंदा जदों जालम दे जुलम दी टकर लई जाए सर्च का उननाल कदे जालम अपने जुलम करन बननों पिच्छे नी हटया करदा एस करके ए भीरता भीरस गुर्सिखांदे विच्छ संगतामच परन वेचे बड़ा बड़ा परोग्राम सी सो अखाडे नगर विच्छ वी तन दिना दा ओ गुर्मत दा दिवान गुर्मत समागम रख्या होयास जिदे विच्छ दम दमित घ्रक्साल दे 11 महा पुर्ख संथ बाबा सुंदर संग दी पें ड्रां वाले गुर्बानी दी कठा करण वास्ते एस नगर विच अखाडे विच पउंचे हुए हुई सँ दो देन माहा पुर्शा ने गुर्बानी दी गुरते आसदी कथा सनाई जेस दन सुमापती सी तीसरे दन अम्रत वेड़े तन श्री गुरु गुर्ण साब जीदा आया होया श्री मुखवाग जैस्री दी राग जो मद है शिरी ग्रु गरन साप जीदे खान पार्दा, सैड पार्दा, कथा दा, जदो मद लगदा जैस्री दिवार्दी रमता विले मद इर्दास किती दंदी है ओ शबद आया आद पूरन मद पूरन अंत पूरन पूरन प्रमेश्वरह है ये शबदी कथा महापुरुक संथ बाबा सुंदर सिंग जी पिंडरावालया ने अपने मुखार बिंतो संगतानू सर्बन करवाई ता ओ संगत देविच स्रोते बनके अठारा साल दी उमर देविच जुआनी देविच पहला कदमी रख्या होया है महापुरुक संथ ग्यानी गुरुबचन सिंग जी खाल साओ कथा सुन रही है कथा दा ऐसा मिकना तीसी जादों में यासर होया के महापुरुका दा एक एक बचन हिर्दे देविच साथ संगत जी जी में तागे विच मोती प्रोय जान दे एस तरह प्रोया गया और वेराग हिर्दे विच्चों ऐसा वेराग दी लहर उटी हो रहना सकाम बिन देखे प्रीतमा मैं नीर बहे बहे चल्ले दियो नेतना मिच्चों वेराग दा जल चल्दा है और कथा सुन रहे हैं कथा दी संपूर्णता हुंदी है महापुरुक समापती तो बाद दिवान दी समापती तो बाद अपने असन ते डंदे है और महापुरुकां दे मगर मगरी संत ग्यानी गुरुबटन सिंग दी खालसा दी भी तुरे दा रहे है जोदो महापुरुख अपने आसन ते पाउंट गए, पलंगे ते सच गए, संत बाबा गुरबटन संग जी खाल सादी ने मथ्था टेकन दी कोशश की थी, क्योंके साथ संग जी अडिकल भी है, कई लोग महातमानू मथ्था टेकन लग जन दे है, मथ्था ता अन्श दी गु कर दी प्रम्परा है, पर मथ्था टा केवल गुरु गुरु गरंद साथ जी महराज जी नू ही, टेकना ये मर्जादा है, महापुरुख ने रोक्या पाई, नम्श कार ता अन्गुरु गरंद साथ सचे पात्षा जी नू करनी है, कैन लगे दसो के में आयो, ता संत ग्यान गुरु गर्ण सांग जी खाल साथ जी ने गलविट पल्ला पाके बेंति किती महा पुर्खो, किर्पा करो मेन्नू उपदेश देओ, नाम दी दात बक्षो, अडिकल भी कई वरी अग्यानता वा सापां किसे महात्मा कुले जन्ने है न, अपाई गल के दन्ने हैं जी सन्नू नाम दा दान देओ, ए साथी अग्यानता और पारी पोल्ला है साथी, जदो ए बेंति किती महा पुर्खो कैन लगे सिंगा, गुर्मत में एह रीत प्यारे, अम्रत शक पंचा है ततारे, ए सिरी गुर्मुख प्रकाश देवेच हूब हूब ए लाइना, संत ग्यानी गुरु गुर्मका, गुर्मत दिये रीती है, मर जादा है, रह रीत है, के जे नाम लेना ता पंचा प्यारें कोड़ों, शिरी गुरु ग्रण साब जी दी हजूरी विच खंडे बाटे दा अमर शके, पंचा प्यारें तो नाम प्राप्त हूंदा है, इस करके नाम दा दान ता प्यारे कर दे आइ, नाम ता उपदेश भी पंच प्यारे कर दे आइ, और कर दे ही तन गुरु शिरी गुरु ग्रंऍट साब जी दी हजूरी विच भी है, और कर दे कदो पहले अमर शकाँ दे फेर नाम दा दान दिर्डा प्राप्त दकार नेए तो जदो केंदे अमर्त शकाया महापुरुखा आप दस्या करदे सने बचन प्राने सिंग अंदी रसना तो भी सुनेया उन अंदी दीवना विच भी लिखया होया है केंदे जदों अमर्शक्या पन्या प्यारे ने नाम दिर्ड कराया महापुरुखांदे स्वास्वास विच ओधुई वाहिगुरु मंतर दा अजपा जाप चल पया सी दिना सास ग्रासना विसरा हर नाम्मा मनमान्त तानसे सेई नान का पूर्ण सोही संत कोई करणी वाला कमाई वाला गुर्सिक पन्या प्यारें चलाके सेवान बहुदा है और शक्न वाला भी कमाई वाला है ता ओदे ते ऐसी किर्पा ऐसी कला वर्त जन दी है गुरु साब दी ए महान रह्मत हुन दी है अम्र्त दी है शक्तिया अम्र्त दी बरकत है और महापुरकेंदे ओ समेदा चलेया हुए वाहिगरु नाम अखीर ले स्वास तक रूम रूम बिच्वी और तर्त पताला कास है मेरी जिंदडिये सब हर हर नाम ते अवैराम सब गोविंद है सब गोविंद है गोविंद बेनने कोई ऐसिया महान रहमतां भक्ष शांदे ओ पातर सन सो अमर्थ चकन तो बाद अमर्थ संचार दी समापती होई महां पुरुखानू बेंती किती कि अपने नाली जथे विच रखो सेवा विच अपने चर्नी लाओ करन लगे पाई कोई दिनानू असियादे गुर्मत दे प्रचार दे दोरियां ते विच रहे हा तोसी दम्दमी टकसालदा ओदो हैड़क्वाटर गुरुद्वारा अखंड प्रकार सी पेंडरकला नगर विच अड़कल जिला मुगा उदो फ्रोडपुर सी ओ समय ओ हैड़क्वाटर सी ओथे तूँ आजाई ते फिर जथे विच रहे के सेवा करे ओ माहापुरुख ओथे गए और माहापुरुखांदे जथे विच उननीसो भी तो लेके ती तक दस साल लगातार शिरी गुरु गरंथ साफ दी दे शुद पाठ शिरी गुरु गरंथ साफ दी सारी संपूर्ण कथा दसम गरंथ दा पाठ दसम गरंथ दी कथा गोर अतिहास दा सारा अदेन होर गरंथां दा सारा अदेन महापुरुखा ने दसा साल लाँ दे समय बिच कीता अतिहास उना दा जीवन बहुत लम्मा है संखेप बिच्ची बेंती करनी है याद आस्त इतनी उना दी परबल सीसात संग जी इतनी तीक्षन भुद्धी दे मालक सान जिवें गुर्बानी दा बचन कलो मसाजनी क्या सदायाherda ही लखले हो जिना ते गुरुदी किरपा हुंदी है मेहर हुंदी है रहमत हुंदी है उननु कलम द्वात जां काग जले के नी लिखना पिंदा उनना दा हिर्दही कागत बंजन्दा है वो हिर्दधे उत्ते सारे बचनानू सारे गुरुबानी दे अर्थानू पाबानू अंकत करलें दे अज भी उनादी टेपर कार्ड किती हू कथा सुनो न साज संगिजी उनादी कथा सुनके न हूब हूब जिनने उनाने गुरुबानी दे अर्थ किते है उन्ने अर्था पाज नि कर सकते एन्ना वे आस एन्नी याद आस तुना महा पुरुकांदी और ए अर्थ केड़े है जेड़े अर्थ तान गुरु गोवन संग साभ सचे पाद्शाजी ने तक स्री दम्दमा साहिब गुरु की काशी साभो की तलवंडी विखे तन-बाभधी संगी तन-पाई मनी संगी तन-बाभगु बाखंदी अत्य अर्थाली संगा नु पड़ाय सान ए अर्थ सिना ब सिना चले आरहे है परंपरदे विट चले आरहे है वह सारे अर्थ महा पुरुकांटो चेते जीदा हिर्दा इन्ना अकागर होवे कि जीदा एक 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 आर्थ गुर्बानी दा सुन देया सुन देया सुन देया अपने हिर्दे विच वसालेया हो अपना ता पंजमेंट नी माना कागर होंदा गुर्बानी नितनेम कर देया कथा कीरतन सुन देया जिनना समा साड़ा मान अकागर हुंदा जा रहिंदा न संगत दे विच्छ साथ संग जी उनने समेदियां गुर्बानी दियां पंगतियां गुर्बानी दे आर्थ गुर्बानी दी विचार सनुजाद हो जन दिये जिनना चर अकागर रहिंदा जदो अकागरता तो मन सदा बार चले जावे फेर उसारा कोड़ पुल जान्दा इदा मतलब है कि उना दी किन्नी अकागरता सी किन्ना निर्मल पवित्र हिर्दा सी उना महापुरुखांदा किन्नी उना दी अकागरता दी साधना सी कि ओ जिन्नाचर गुर्मानी देई कथा वड़े संता तो सुनदे सान ओ सारी जमानी जाद करलें दे सान और उना दी यादास्त दा एक बड़ा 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 सुन्दर प्रमान आया जोदो वड़े संता ने एक वेरी कथा सुम्पूर्ण करके सारे सिंगान रगे बला के संगत विच कैन FE लगे पाई किसे ने सात मिंट लाए, किसे ने दास मिंट लाए, किसे ने भी मिंट लाए सब तो खीर विच संत ग्यानी गुरुबचन संग जी खाल सब द्यारती रूप विच पिछे बेटे सन खड़े हो गए के दे महापुर्खो जे आप दीदी आज्या होवे तन गुरु नानक साथ दसम पाथ्षा किरपा द्रिष्टी करन तुसी भी सीस देओ ते मिन्नु जे आज्या होवे ता मैं भी अर्ज करां केन लगे पाई तुसी भी अर्ज करो ता महापुर्शान ओदों साथ संग जी काव रचना विच वो सारा जबडी सावदा सदान तुना दा गुर्मख प्रकाश गरांथ देविच काव विच लिखया होया है साथे तिन्ना मिन्टा मिच जबडी सावदा सारा सदान तुना देटा सी कवता दे रूप विच ओदो फेर बड़े संथ बाबा सुंदर संग जी ने प्रसन होय ने तुन्टे कैन लगे पाई जेडी गुर्मत दी विद्या गुर्बानी दे अर्थ दम्दमी टक्साल दे दसमे मुखी ब्रह्म बेते ब्रह्म ज्यानी महात्मा संथ विशन संग जी मुराले वालया कोड़ों जेडे अर्थ सी जेडे गुर्बानी दे अर्थ पड़े होय संग जेडी विद्या पड़े सी न ओ आज पाई तुन्स अफली करदती है ये वर्दान दता के हूब हूब वो सारा सदान तुसी संग देविच सर्वन करवाया एनने प्रसन महापुर्ख होय फेर उनाने सट्खन प्यानने तो पहला अपने पास संथ ज्यानी गुर्बाचन संग जी खालसा जीनू बलाया उदो महापुर्ख स्रीर करके जलोदर दे रोग करके लुदे आने कुट समेले संगेडे सर्दार्दी कोठी विच रोके होय सान उत्थे अलाज चल रहा सी उन्नी सोती दा बचन जन्वरीदे देन सन माग दा महिन्ना सी अखीरला पक्सी माग दे महिन्ने दा संता वड़िया ने अपना सटिकन समा नेडे जानके सिंगा नुकेन लगे पाई साद्धा पलंगा बाहर लेके जाओ बाहर सरोंदे फुल खेडे होय सन खेत विच सारा खेत सरोंदे फुल्लानल खेडेया होया लेला हाग कर रहा सी उस वंक्त जदो पलंगा सरोंदे फुल्लांदे खेत कोले डाया महा पुरुखा नु बठाया गया कैन लगे कुदर्त दा ते साद्धा एकरार पूरा हो गया कुदर्त ने खेड़ना सी बसंत रोत वेच ते साद्धा सद्धा आउना सी साथ खंदा केंदे उस सामा नेड़े आ गया ओगो फिर महा पुरुखा ने सिंगा नु केया नाल दे निक्ट वरतिया नु केंदे पाई दस्तार लेके आओ ते ग्यानी गुरुबचन सिंग जी नु बलाओ संत ग्यानी गुरुबचन सिंग जी खाल साजी पास आगे हाथ जोड के फते बलाई चरना वाले पास से सेर चुका के खड़ो गए निक्ट वरतिया ने ओस में दस्तार नी लिया के दिति ए एरखा मुड कदीम तो ही चली आईए है एरखा लू 울ोक नाली नाल ते औरे आया ुदर्त दा ये नियम है जिथे पुन्नी है उत्ठे पापी है जिथे तर्मी है उत्थे अतर्मी भी हन जित्थे प्रेम करनवाले उत्थे इर्खा द्वैश करनवाले भी नाल नाली हुंदे तो महापुर्ख सम्झ गे डानी डान सन केंदे चंगा पाई साड़ा वाज्या लियाओ वाज्या लियन्दा, वाज्ये उत्ते ते टेढ़ी फुलकारी दे नाल वाज्या संतोख्या होया सी, संत दिने वाज्ये नाल खड़ो के गुरुबानी दा कीरतन करके शंगतानु गुर्मत दा खुला परचारसन आया करदे शन, ओ फुलकारी लो आयो धी तयल आके, संत बाबा गुरु बटन संग जीनु बला के उना दे सेर उत्ते ओही फुल कारी दा सिरोपा रखे ते सरों दे फुल उत्ते रखदे ते के पाई आही सिरोपा वे टक्साड़ दा तो अडे सीस होते जिमें जदो संत बाबा करतार संग जी खाल सा जीनु तक शिरी पटना साब उननी सो स्तार विच दम्दमी टक्साल दे सिरो पाओ दी बक्षिश होई दस्तार बंदी होई इरखालुआ ने उदों कड़ा नहीं इरखा किती बड़ी पारी इरखा किती साथ पैंड जने जथे विच्चों रोसके चले गए सन प्राने संग दादे है संत बाबा जरनेल संग जीनो जोदों इत्थे दस्तार बंदी होई योदों भी इरखालुआ ने बड़ा कुछ किता सी ये कुदर्ती चल्दा ही आया सुभाई है दुनिया दा रहो विचार बचन किता केंदे फुला मंगो नरलेप जीवन रख्यो संसार दे पदार था तो जे मेने फुला दी मैक है एसे तना तो अड़ी कीरती दी मैक सारे संसार विच फैल जाएगी और दो बचन होर किते केंदे साड़ा एक बचन मनना के सो मनना केंदे दी जो आग्या ओवे केंदे सो कम करना एक करना केंदे जो तो अड़ी आग्या होवे केंदे चंगापाई साड़ा हुकम रूप दंडा सिर्थे डान के सिंगा नू गुरबानी गुर तिहास दी कथा दोन्नों वग्त पढ़वनिया तू एक कम करेंगा गुर्बानी दी कसा गुर्बानी दे अर्थ सिंगा अनुपडामेगा तेरा सो कम आप ही होया करेगा अपनिया और दूसरा बचन सी भी तेरे हिर्दे विच ए इच्छा है के जिड़ा पजिन सिमर्न बंदगी करके साथी सुर्त वाहिगरू दे नाम विच जुड़ी होई है जदो विहारा विच पै गए परुपकार करना ता विवहारक द्रिष्टी ता बननी बननी है ना ते उदो कई तरह दे खेद भी हुं दे है बिर्तिच खलल भी पेंदा खला भी पेंदा केंदे जदो कथा करके अकांत विच शिरी गुरू गुर्ण साब जिदी ताब्या बैठके गुरुबानी दा नितने मते पाठ करया करेंगा तेरी सुर्था अपने आप बानी विच लगी रहा करेगी जुडी रहा करेगी जुडी रहा करेगी उन्नी सो ती तौ लयके उनिनी सो सताथ तक एक काट चाड़ी साल दा समासात संग्जीवना महा पुरुखा ने अठाई कथा शिरी गुरू गरंच साब सचे पाथशाजी दिया और ती कथा शिरी गुष नानक परकाष शिरी गुर्ण प्रताब सुर्ज गरंथ दिया ते संगतानु भी सरवन करवाया। और वेदान्त दे न्याय दे और गरंथां दा भी नाल नाल अदेन करवाया। और लखा प्राणियानु नाने हिंदोस्तान विच बिचर बिचर के खंडे बाटे दा अमर्त भी शिकाया, नशे भी शडाये केस भी रखाये। संत ग्यानी गुरुबचन सिंग जी खालसा जी उन ताली साल एक संस्था बनके पंथ विच बिचरे। कोई मसूस करेगा ता करलवे पंथ दी नमेदा जथे बंदी है श्रोमनी कमेटी, श्रोमनी गुरुद्वारा प्रवंद कमेटी। है ता पंथ दी माया, संगत दी माया, पर अपनी मरजी नाल मिशनरी काल जानूं पैसे दन दे है, खजानने विच्चों। उनानूं जीफे दिते दन दे है, उना दिया रस्ता लगिया हुई है। वो कर दे किया है, वो नास्तकता दी पड़ा ही पड़ा रहे है, सिखान दा शर्दा विश्वास, प्रोसा, जकीन, डलोण वास्ते, गल्त पर चार पंथ दे विचो लोग कर रहे है, कोज लोग ऐसे। वो नानूं गुरू कर देख जानने विचो पैसा जा रहे है, पहली गल्ता श्रोम्नी गुर्द्वारा प्रबंद कमेटी नूं हकी नहीं, के काउम दी पंथ दी माया, एक संस्था नूना लोका नू दवे, जेडे लोग नास्तकता प्रचार कर रहे हैं। जान भुज के कहलो, अग्यानता विच कहलो, ऐसा सारा कुछ अज भी चल रहे हैं। ताइन लोकां दा होंसलाना, कदे शिरी गुरु गुर्ण साव जी दी बानी ते नुकता चिनी, कदे अमर्दी मर्जादा ते निकता चिनी, कदे ते हास ते, कदे साधियां प्रंप्रामां दा मखोलो डाया जन्दा पाड उत्थों रहे हैं। ते सारा खर्चा साधी संस्था बलों जा रहे हैं। साधा मिच सिखीदा प्रचार प्रसार किता और संगता ने जो तेल फुल देता ओही संगते विचलाया परुपकार किता, सिखीदा प्रचार किता गुर्तामां दी सेवा करवाई। एड़ी वड़ी का अलना उना महा पुरुखांदी। और उना तो पड़े हुए, तक्तां दे जथे दार, सठखन सिरी हर मंदर साव डी दे संग साव, संग साव ग्यानी चरन संग जी, साव का संग साव सठखन सिरी हर मंदर साव संगत विच बैठे या, और महा पुरुखांदी जथे विच्छों गुर्मदी विद्यावना कु साला के हाजरी पर दे हैं, दावत कई बडे कर दे भी असी भी दियार थी, असी भी दियार थी, पर मह सिंग साव ग्यानी चरन सिंग जीदा रोम रोम करके तनवाद करदा मेरा सिर चुकदा, इना दे चरना थे, के बिना केयां, बिना सद्धेयां अपना फर्ज समझ के, एक कखर दाता गुर जो सेवत नहता स्पाई जनम सो स्वान को बहुर सुपट करवास, केंदे जीने एक कखर भी जिंदगी चपड़ाया होवे ना एक कखर भी, ओ तो अड़ा विद्या दाता है, उदा परुपकार कदे पुलना नी, जेडा पुल जान्दा ना अपने जीवन केंदे ओ एस जीवन तो बाद मरके सो जनम कुते दी जून विच पेंदा, एड़ा किर्टकन ता दोश लगदा, जितों एक कखर पड़के वी जिड़ा अपने विद्या दाते दा सतकार सनमानी करदा, ते किर्टकन बन जान्दा, एक गल मैं आज ए भी करनी चौना, साधे प्राने सिंग आविच नमयाच मैं एक गल देखी है, बड़ी पेड़ी बादी है, जिना दी शर्दा उस संत गयनी गुरभचन सिंग जी खालसा जी ते रख दे है, ते संत गयनी करतार सिंग जिनू अखांची नही लेओं दे, जिना दी संत बाबा करतार सिंग जी खालसा संत बाबा जरनेल संग जी नू कोज नी मान दे, ये बड़ी पेड़ी बादी है साड़े विच, ये नी साड़े अंदर होना चाहिए दा, सानू जेडी दृष्टी जेडी पावनाना नासी बाबा दीब संग जी तो लेके माहम पुरुख बाबा ठाकर संग जी तक सारे मु कियां दा, जो साड़ी बाबा दीब संग जी विच शर्दा, ओही संत बाबा संदर संग जी विच, ओही संत गयनी गुरबचन संग जी विच, ओही संत गयनी करतार संग जी खालसा विच, ओही संत गयनी जरनेल संग जी खालसा विच, ओही संत बाबा ठाकर संग जी खालसा आपने जीवन काल विच जेडी शर्दा संत बाबा गुरुबचन संग जी खालसा जी ते रखी पामे मेरे तो बाद संत बाबा करतार संग जी खालसा जथे विच आए पर मैं ओही पाबना संत बाबा करतार संग जी खालसा जी ते रखी उना दा विद्यार्थी अपने आपनू मनदा रेया केंदे मैं ओही पाबना केंदे संथ बाबा जरनेल संग जी खालसा विच मैं रखी डेडी मैं बड़े संथां विच रखदा सी सो साथ संग जी ये विरले गुर्म खात्मा माहन संग साव ग्यानी चर्ण संग जी सो मैं एक छोटी एडेंपल दिती पाई सा पाई रगी राम संग जी एना भी माहा पुर्खां बड़ेंदी संगत किती यह न तुले के अज तक लगातार संग सा पाई जस वीर संग जी साव का जथेदार स्रीकाल तक सा बठपंच उना माहा पुर्खां दे दर्शन किते सोटी उमर बच सो साथ संग जी उना महा पुर्खां तो डड़े पड़े उस तक्तां दे जथेदार बने सटकन सिरी हर मंदर साव दे गरंती संग सह बान बने किड़ा मान उना नू प्रापत सी साथ संग जी सो ना महा पुर्खां ने मैं बहुत लम्मा चला गया जे शिरी मुख वाकदी कथा भी करनीया संकोच दा होया अपने प्रवचनानू अजदे देनोत्ते अजदे तो साथ संग जी बवंजा साल पेला महा पुर्ख नंगली नगर विच जथा आया होया सी नंगली पेंड़दा तेरा देन दा प्रोग्राम सी यथो नेड़े या नंगली नंगर ते संत बाबा ठाकर सिंग्डी ओदों गडवाई सान नाल संत बाबा करतार सिंग्डी खालसा दिवी गडवाई सान संत बाबा ठाकर सिंग्डी महा पुर्खानू बला के संत केन लगे पाई मैते जाओ मैते दे सिंगा नाल जाके परोग्राम दे शेति त्यारी करो नंगली हुन रहना नी मते दर ना मते दा परोग्राम पहले शुरू करना पूरे करके जान महाँ पुरूके नहीं पाहिं मते दर ना साड़ा फुरना नहीं अथ नागर विच बाबा दी आये शाद लीब संग जी महन संग जी दिने प्राणे प्रवार सन सिंग सन सारे नला के सला किती के महापुरुख पाई तो अडे नगर विच जल्दी परोग्राम ते आउना चोंदे ये मैं ते नगर विच शो महापुरुखां दी रहेश लई कोई कारद सो जित्थे उना दा असलोना नगर विच कई कारद खाए पर बाबा जी नू पसंद नी आया जित्थे मार असाब दा प्रकाश है थे बाबा पान संग जी दा पका कर सी उना नू चीनिया के हा जन्दा सी चीन च पहला उना दा कारोबार सी चीन तू आके उना ने उदों पके कर विरले परवारां दे हुंदे सनसाथ संग जी उना दा थले भी पका का रुते च बारा भी सी सोना कर बनिया होया सी एस कारविच जदो आये नगर्दे प्राने सिंग अजबी दाहदे है सरदार मिंदर सिंग जी पजन सिंग जी अवतार सिंग जी सारे दाहदे रहे है केंदे बाबा पान सिंग नाल गल करन तो सारे डर दे सान उना दा स्वा बाला सक्त सी पर केंदे जदो ना नल गल किती बाबाजी कें लगे भिया कार्ठीक आसन लोनु। तब बाबा पान सिंग जीने हाथ जोडे केंदे मेरे तन पाग, जे माहापुर्ख मेरे कारविच आसन लोन। सो जथा इत्थे आया एसे का रविच महापुर्खान दा आसन लगा जित्थे थले पूरा ओदो ए नगर दी तर्ती दे जमीन ते सी ये था तो बाद विच्छ थे बहुत बड़ा छपड सी संत बाबा करतार सिंदी खाल साजी ने सारा पूरिया था उची होई सो पूरा डिड स्थान है सो साथ संग जी आसन लग गए त्यारी हो गई कथा शुरू हो गई गुर्द्वारा साव दे मगर तर्म साड़ा सी ओस विच दोनों समय गुर्बानी दी गुरते हास दी कथा हुं दी एक दिन बाबा पान संग जी दर्शन करना आये माहपुरकेन लगे पान से ते दूजी वार हो दूजी वार हो समझ ना सकहा उननाच या माँ पुरकेन लगे वड़ा बना दिये हो बना दिये ऊकेंदे माराजिमेट्व अडी इच्छा मां पुरकें लगे वड़ा ही वड़ा बन जाएगा अज वड़ा का रहना संसार विचे पांकित मुख्यते बोल दे से बचन हो बंदे बड़ा करबनाता न सारे संसार विच अज पर सिद्ध है न मैंता हेड़कोर्टर पर सिद्ध है यह उना दे बचना दी बरकत है जो मुख्यों बचन निकलिया सठकन जानतो एक दन पहला शाम नू दसम पिता जीदे नंदकार्ज विवादे प्रसंग दी कथा गुरू के लहूर दा सारा माता जीदकार जीना जीमे सथ गुरू जीदा नंदकार्ज होया गुरू के लहूर सिरी नंदपुरसा वो सारी कथा सुनाई दिमें लाडे नू चाहूं दा व्याउन दा व्या आदकदियां त्यारियां दा ऐसा ही चाहा सियुना देहर देवचा सटकंड नू दान दा शाम नू गयानी दलीब संग जी आए और होर भी बडे संग दर्शन करना आए अंब भी लेके आए तो संथ बाबा करतार संग जी खालचा जी अप्रे लिए सेवा बच बात रह Tony सand तो महाँ पूर्ग संथ बाबा ठाकर संग जी नू करन लगे पाई ठाकर सेहा करतार संग नू आम शका एक शकाया दो करने नहीं होर चका केंदी आज रज रज के शिकाए नू महां पुरुगदादे मैं पंजी चाग सके तो वद ना चागेगे इनना प्यार कीता ग्यानी दिलीब संग जी आए जिमे मां गोद विच बच्चे नू लेके दुलार दिया अपने सिन्ने उते ग्यानी दिलीब संग जी दा सेर लाके दस्तार तेहत पेरन लाके इनना प्यार संग दाउना महां पुरुगदादे आज दी रात दो वज के दासमेंट जदो होए दोख वज्य मी ने री आई तो महां पुर्खोस वक्त केन लगे भी मी कनी ने री आईया सदा पलंगा बिरांडे चसी अंदर कर देयो पलंगा वड़ा सी दर्वाजा शोटा सी थोड़ा जया फर्क सी जदो दर्वाजे चे पलंगा लेन लगे लेके जान लगे तन पलंगा आडगेया संत बाबा करतार संग जी ने मुस्करा के प्रेम नळ बचन कीता कीता पावना नाली सी शर्दा विच पे जिखे केंदे महापुर्खो जब पलंगा शोटा कर देयो जान दर्वाज्या बड़ा कर देयो ये बचन सुते ही कीता सी ते संत बाबा गुरु बचन सिंग जी खालसा जी कैन लगे करतार सिंगा जेडी करा मात सारी जिंदगी नी दखाई परमेशर दे पाडे विच रजा विच वाहि गुरु दे हुकुमनू मिठा करके मन्निया हुकीर ले समय हुन तू सान्नू मारत तो बेमुक करना चाओ न शान्त चुप कर गए तो लो पलंगा अंदर ले जाया गया सचखन जानदा समा नेडे आया संत बाबा ठाकुर सिंग जी संत बाबा करतार सिंग जी खालसा जिनु कैन लगे जिनने भी संग जाग देया सारे अनू बलाओ दो बाच चुके सान पाई गुरुमक संग जी उडिसा महा पुरुखां दी चरन चापी करके पक्खा चलके बारंक वेजे चले गे सान अपने आसन ते शाजी दी बंबी सी उत्ते उना दासन से अराम करन वास्ते सारे सिंग जिनने भी आ गए माँ पुर्शा ने क्या सिंगो हुन सरीर काबू तो बार जा रहा हुन सरीर दी पररवद पूरी होन दा समा आ गया सारे जथे दे सिंगा नू साड़ी बेंती है वद चड़के गुर्मदा सिखी दा प्रचार करेओ गुर्बानी दी विद्या पड़ायो पारुपकार करेओ पंथ दी जथे बंदी दी चड़दी कलाली सारे सिंग अपना जोगदान पौंदे रहो साड़े कोड़ों सेवा नू बौंदेया तो अड़े सतकार विच बढ़ियां कमिया रह दिया हुनियां तुसी सानू खिमा करने और साड़ी गुर्फते सारे सिंग प्रवान करो दो बज के दस मिंट ते संता ने फते बलाई और वाहिगुरु मंतरदा अबे आस करदे करदे अमर्त वेले अच दी रात पाव कल दी रात कहलो अच दी स्वेर कहलो दो बज के दस मिंट ते एसे अस्थान ते निते मारा सब्द प्रकाश है ते उन जलमें जलाई खटानना ते उन जोती संग जोत्स मानना यू महापुरुक सट्खन प्यानना कर गए और उना महापुरुकां दी सालाना याद बड़ी शर्दा पावना दे नालापा मना रहे हा आव सत्गुरुजी ने जो शरी मुखवाक बक्षश किते है उना दी कथा आप संगता सर्बन करो तन पाई गुरुमक संग जी उडिसा जीदा भी सट्खन प्यानना आली मनाया जा रहे हा वैसे ता कल दे नूना दे खन पाडशाब दे पोग दी समापती हुन दीसी जथे वेच क्योंके कल दे नूना दा सस्कार कीरत प्रशाब होया सी जो दो इत्थों सरीर बहुत संगता आचुकिया सान जिनू जिनू खबर मिली सरी अमर सरसाबल जाया गया लंगर बाले पासे दर्शनी जोडी दे बाहर सरीर राके सरोबर दे अमरत जलन महापुरुखान दे सरीर दा शनान कराया गया उत्थों बड़े शाही सनमान विच महापुरुखान दा सरीर गुरुद्वारा अखन परकाश पिंडर कला विखे लेके गये रात उत्थे रहा सरीर परवंद काने मैं नाम नी लणा चौंदा योगी नी नाम लेन दी लोडी नहीं कहन लगे असी सरीर नी इत्थों जान देना इत्थे ससकार करांगे कहन दे जी ना जान दे ये संत बाबा करतार संग जी खाल साजी नू फेर तु की करेंगा मापुरु कहन दे मिन्नू बड़े संता दा हुकम है साड़े सरीर दा ससकार छेमे पात्षाडी दे चरनत कीरत पुरसाव पतालपुरी साहे विखे करना जिननाचर मेरे सरीर विच प्रान है उननाचर मैं अपनी जिन्दगी दे जिऊंदे जी उना दा बचन पूरा करांगा जे मेरे प्रान तुसी खोई लए फिर महापुर्ख जानन ते हुना दा बचन जाने बड़े जोर्नल महापुर्खां दा बचन पूरा क्राउन है ता पतालपुरी साहिब अगले देन सरीर लजाके सारे पंथ ने सारा खाल सा पंथ, सार संग्जीक को ऐसी पंथ दी शक्षियत सी दिनांडे सस्कार दे सारे तकतां दे संग Whewाँ हर मंदर साथ दे संग12 सारा पंथ होते मौजूद सी उनांडे पंध पहत्वकसृीर दा सस्कार किता गया ससकार हुंदिया हुंदिया पाई गुर्मक संग दी उडिसा जेना दा पहला नाम पाई कर्म चांदसी उडिसा प्रांत दे रहन वाले शोटे नगर देविचों ब्रह्मन प्रवार देविच पैदा हुए सन और कलकत्ते आके उनने माहां पुर्खा दे मुखार बेंतों गुर्मानी दी कथा सुन के ऐसे प्रवाबत हुए ते माहां पुर्खा नू बेंती किती बोल देता उडिया पाशासन ते माहां पुर्खा नू केहा में नू जथे विच रखो पर महापुर्खाने सिंगा नू लाआ के हली होली योना नू गुर्मखी सखाई और उना अनू भचन कीताप आई तू लंगर दे पांडे मांजया कार संगत नू पक्खाच लिया कार सेवा कर यो बड़ी पारी सेवा उना ने तानसी उना दा जीवन प्राणे सिंगां तो सुनेया वेर आग विच रिंदे सन जा लंगर विच परशादे बनाउने बरताउने जा जूठे बरतन मांजने चाडू देना जा संगतनू ते महा पुरुखानू पक्खा चलन दी सेवा करी जाने एक वेरी पाई गुरुमक संग अडिसा अपना ट्रांक ते कुछ समान माहा पुरुखा पास लेके आए कहन लगे माराज ये मेरा एही सर्बंस है जो कुछ मेरे कुले है ये मैं तो अनू पेटा करना आया मेरी अर्दास करके प्रवान करलू माहा पुरुखा ने खड़े होके अर्दास किती माराप आई गुरुमक संग अडिसा सारा कुछ जथे दी पेटा करया किनने द्यालू सन वड़े सन दोचार बस्तरी सन ट्रांक विच दोचार पोठीयां सन पर किड़े वड़े धैलू सन वड़े महापुरुखा आप अर्दास खड़ी किती खड़े होके अर्दास किती किहने गुरुमक्स यँञ तेरा कुई संकालप केंदे मारा जदों दुनिया ते आऊ नाल लेके आयो जदों जाऊंगे नाल लेके जायो एही इच्छा होर कुई संकालप नी किहने चंगा गुरु कलंगी तर पाथशा तेरी इच्छा आपपे पूरी करनगे जो दो अम्मर्त वेले दो बाज के दास मिंट ते सठखन प्यानना कीता ना पाई गुर्मक संग डिशानू माहा पुर्खाने उत्थे बराजे हो इनू वाज मारी उडिशेया चाल चलिये हुन सठखन नू त्यारी कार दो बरी कन्हा चावाज पै उब्ढवाहे उठ्थेया संग गया उठ्थेयं केंदा माहा पुर्खाने अवजया मारीया मेननू उब्णवाहे पजिया ज़ो इथे आया अगे आके देखेया माहा पुर्खाना बीरता अगेशन योग पाई गुरम संग डी डिresा ने अज दे काल देदेनstory माहा मुरूखांदे गीठे वेच़ परवन अपना आप कुर्बान करके माहा मुरूखांदेनाली सच खंड प्यान ना कीता अठिहास कटना दहरोंदी अकदे ना कदे अठेहास अपने आपने मोड मोड के दहरोंदा चेमें पात्षाईबी धा ज़पतालपुरी साहँ ससकार होया सी लोगल धु राध पूत राधे राधार रामसंग राधा प्रताप संग भीमार राधी चेखा विच छाल मार के विच्ची अगन पेट हो गई सा हो राजे भी जदो गुर से छाला मार ली त्यार होए ता सत्मे पाथशाजी ने सकती नल रोके आस और एक अटना गुर्सिखा नाल भी दहराई गई सो पाई गुर्मक संग जीदा भी सठखन प्याना नाली अपा मना रहे हां आओ शिरी मुखवाक दी कथा आप संगता मन बिर्ती नुवकागर करके सर्बन करो साहिब जी सोरट महला पंजवा सोर्ट रागनी वेट अन्गुरु अर्जन देव साहिशचे पात्साजी अपना प्रम पृत्रुप देश बक्षिश कर रहे हान प्राभ की सारन सगल पैला थे जो प्रभू है ना प्रमेशर सत्यामते पूप सर्ग ये दो तत्तूतों प्रभू शब्द दी उत्पत्ती हुई है जिदा मतलवे है जिदी होंद हस्ती सदीव रहे उनूं प्रभू केहा जन्दा है तकसाल नूं सारे दा अंत्रीवर्थ है जो सारे परवशेश करके हर तरह दे डर आते पहनु दूर करद वे उनु प्रभू किहा जन्दा है वो कौन है वो प्रमेशर है ऐसा वाहिगरू प्रमेशर दी चर्ना दी शर्न लेंड दे नालो दा ओट आसरा लेंड नाल सारे डर पहस लोग दे प्रलोग दे ले जन्दे दूर हो जन्दे हान प्रकिर्ति तो परे ब्यापक वाहिग्रू जो पारब्रह्म प्रमेशर है जदो द्यालू हुंदा है फिर पूरा सत्गुरू मिलदा है पूरे सत्गुरू तो फिर प्रमेशर दा नाम प्राप्त हुंदा है जदों प्रमेशर दा नाम मिल जाए फिर नाम नू त्याउन दा चा अंदर पैदा हो जन्दा है फिर पूरे प्रमेशर दी द्यालता कदो हुं दी है जदों पूरे गुरु तो मिले हुई नाम नू गुरसक त्याउन दा उदा सिमर्न करदा बार बार फिर वाई गुरुदी द्यालता प्रापत हुं दी है पूरे सत्गुरान द्वारा प्रभ जीयो तू मेरो साहिब दाता हे प्रभू प्रमेशर जीयो तुसी जीव दे ए ना जीवान दे जीव कला देके अंदरे ना दे जीवन दा आसरा बने हो यहो इस करके तुसी साथे साहे मालक भी हो ते दातां देन वाले दाते भी हो कर किरपा प्रबदीन दयाला ते दिनना दुखियां देते द्यालता करन वाले सचे पात्षा साथे उते भी किरपा करो गुण गावो रंग राता प्रेम दा रंग ऐसा चड़ जाए सड़ ते कैसी आप डिदे गुणानू गौंदे रहे हमेशा रहाओ विसराम दे के जूर पर मौंदे हान साथगुर नाम ने दान दृड़ाया साथी चोड़ी वेच वाहिगुर नाम पादिता मूल मंतर पादिता सारी गुर्बानी को अंकार तुले के ठार है दस बीस तक ये सारा नाम दा खजाना सानू बक्ष दिता है दिर्ड़ करादिता है कर किर पा अपनो कर ली ना कर ले अपना बना ले जिना दिया सारी चिन्ता मा मेट दितिया वाहिगुर ने मान वसिया अब ना सी उना दे मान वीच नास तो रहत वाहिगुर वास गया केंदे काई वेरी लंगर देविच पदार्थना बनना क्यों माहां परुख संगत नू दिलेबियां लड़ू मठेयाई और दाल सभजीच के ओपा के फाल बरता के सिंगा नू संगता नू शिका के बहुता खोश होया कर दे एक वेरी केंदे पिंडरी गए हो इसान लंगर सादा ही चले क्यों भी ना बरते आ पर शादे भी ना कही दन चोपड़े गए सिंगा ने मंच कई तरह दी विचार आई पर मापुर्ख बड़े परसन ग्यानी मनी संग जी लिख़दे हो केंदे जदो मापुर्खांदे चेरे ते असी परसन ता बेख़दे साँ केंदे ओदो साननू बेपता दे समेवी कदे अखे समेवी होना दा चेरा खिड़या होया देखना केंदा जरूर कोई का उतक बरतेगा होना ते रुखा परशादा केई दिना तो शक्याना जावे अचान केंदे पाई स्वर्न संग ठकरवाल वाले अपने हर्चवाल दे कोड़या ठकरवाल नगर मैं उना बजुर्गांदे दर्शन कीते हैं पंच साल वड़े संतांदे गडवई रहे सानू ओ आये उना ने ग्यारा सु रुपया महापुरुखा नो दो पेटा कीता है महापुरुख केंदे पाई एक आदी माया केंदे जी मेरा प्राभ ब्रह्मा दे विच कम करदा सी ब्रह्मा विच्चों सिखानू जाड़ दता हुने अरदास कीती सी भी मैं सही सलामत दे अपने करे चलेया जामा मेरे स्री इर्दा कोई नक्सान ना होवे सही सलामत अपने परवार विच पहुंच जामा ते मा ग्याराव सुर रुपया संत बाबा गुरु बचन संग जी खाल साजी नू पेटा करांगा केंदे मारादो सही सलामत करे पहुंच गया गुरु साब ने किर्पा कीती तो अड़े बचना दी किर्पा नाल ते माया ता कही दिना तो ने कहा सी देखे आउनी पर मैं लेट हो गया मा पुरु केंदे पाई जथे दी सेवा विच लादे लंगर देव चो सेवा तके हो आगया खांड आगी पदार्थ वर्तन लग पई यो ना दिया चंता दिनिया प्रभून हों दिया चंत इंचंता सगली गई प्रभ नानक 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 मैं उना दे मान विच वाहिगरू बसेया हुंदा ता उना दे चंत कम करें प्रभ तिन के जिन हर का नाम प्यारा है ता को बिगन न को उलाग ना ऐस लोग विच ना प्रलोग विच कोई बिगन रुकाब्ट नी पैंदियू नानू जो सत्गुर अपना राखे दिना दी अपने सत्गुरा ने अपने बना के रख्या कितीया है चर्न कमल बसे रेद अंतर अंबर तहार रास चाखे कर सेवा सेवक प्रभु अपने जिडा ऐसा प्रभु तेरे तेया है जीव बक्षशा मेरा रहमता करन वाला है ओस वाहि गुरु दे दर्दी सेवक बनके सेवा करया कर हमेशा जिडा तेरे मन दियां जिनियां सारी एच्छा नूं पूरियां कर देण वाला है तनगरु अरजन देव साथ जी कहन दे अस्यों ना दासां गुर्शिखां गुर्मखांतों महाँ पुर्खांतों बलहार जांदे हां जिन पूरन पैज रखाई जिना दी वाही गुरू ने ऐस जोग विच भी पूरी पैज रखी अगे भी, पूरी पैज इड़त रखी है, मान सनमान रखेया, उना नू हमेशा ही सनमान दिता पागत सिरुपाव दियो जन अपने प्रताप नानक प्रभ जाता, जिना उत्ते ऐसिया महान किरपा रहमता कित जिना ऐसे सत्गुरू तो जिड़ा सदाई पाई हर जुग जुग पगतो पाया, पैज रखदा राम राजे हर नाक्स दुष्ट हर मारया प्रहलात राया, अंकारिया निंदका पिठदे नाम देव मुखलाया, जनान कैसा हर सेवयां तले चड़ाया, ऐसी पैज रखन वाल जोच चैज रखदाई हर जै, वो तो पाई सदाई बलिहार, कुर्बान जै ये, पैज भी रखन वाला थै रखाई रख्या भी करन वाला है, ऐसे सत्गुरू तो पाई सदाई बलिहार, कुदान जै इए, समाह गे जान दी आगयानी दंदा सनमान जो, सिंग झाल नि चर्ण संगं जि सावका गरंद्थी साजखन शिरी हर घरमंदर साहिब संद भाबा सुभा संग जि कारसेववाले महापुरुक सथकार जोग सिंग सापाई जिस्वीर संग जि खाल सावका जतेदर शृरी कालतक साव रागी पाई सापाई राम संग जि जो बड़े महापुरुखां दे बदियारती है सतकार जो गयनी परविंदर पाल सिंग जी बुटर जो दम्दमी टक्साल दे महान बिदवान हन सतकार जो गयनी साब सिंग जी जी जोवन प्री सिंग जी ऐसे ही तरह सतकार जोग महान बिद्वान ग्यानी जीवा संग जी सो मैं सारे अंदे पाई बहुत बहुत नवाद करदा जथे दर बाबा जी संग जी जथे दर पाई दिरनेल संग जी जो सारे जोड मिले विट पावना नड सेवा कर रहे है सो सारे यह संगतां दा पाई मैं रूम रूम करके बहुत बहुत नवाद करदां हma, मैं दर्शन करने यहां बड़ी दूरूं दूरूं पर जो खरा साप तुंंभिवना माहा पुरकानल प्रेम करने वाली संगता ही है वक वक अलाकेया नगरा मिच्छों दूरों दूरों संगतां पुंची याँ पाई चमकौर सिंग जी पुंचे याँ सार याँ संगतां दाई मैं रूम रूम करके बहुत बहुत नवाद करदां पुलना चुकां गुरू माराज गुरू की संगत ने खिमा करनी या सिंग साब ग्यानी चर्न सिंग जी सिंग सब आई जस वीर सिंग जी खालसा सब का जथे दर शरी काल तक शाब ओ गुरमध दीयां भीचाराँ थोड़ा समा तो आदेज रसां जी यां करनगे फिर देग बरते की फिर सार यां संगतन गुरू का लंगर तयार है जीवा संग जी सारे परोग्राम दी जानकारी आप जीनु देनगे सो दास दी इतनी हाज री आप संगताने परवान करनी पुला चुकां खिमा करनी है साथ संग जी शरोमनी दंदमी सटीक दीयां दस पुतियां चप चुकियां हन अगली सेवा जारी है जो सिन्ना बसिन्ना गुरुबानी दे अर्थां दाख जानना दंदमी टक साल विच मौखक रूप दे वच माहां पुरुखां तक चले आया ओस नो हुन कलंबद कर दिता गया है बडी मेंत मशकत सिंगा ने मिलके किती है सो पाई अपनी मसाल आप होएगा एस टीक करना है एसे तरह प्रफेशनल काल जाप गुरुमत दंदमी टक साल विच पलास्टू बच्चे सिंग विद्या दिन्यावी भी ते गुरुमदी विद्या भी पड़ रहे अपने परवारा मिच्चों अपने बच्चेयानू बद दाखले करा के गुरुमत देवी दिन्यावी विद्या देवी अपता नहीं बणाउना है सो पाई एवी कार्जमार असवा आपी चला रहे हान सो आप संगताने बेंतियां प्रवान करनियां पुल्ना टुकां खिमा करनियां कर सेवा सेवक प्रभ अपने जिन मान की चप जाई नान क दास्ता कैबलहार जिन पूरन पैज रखाई वाहि गुरुजी का खालसा वाहि गुरुजी की फते साथ गुरुजी की साजी निवाजी परमसतकार जोग साथ संगत जी कलगी तरपाथ शाजी की साजी निवाजी होई दम्दमी टकसाल दे बारवें मुखी